दोस्तों तीरा कटिंग करने में आप ऐसी गलती मत करना, नहीं तो आपकी शर्ट है वो ख़राब कट जाती है। तो कई लोगों को पता नहीं होता है कि तीरा हम किस तरीके से काटें। तो दोस्तों ये सब आपको क्या करना होगा कि यहाँ पर तो जितना ही सीना हो उसका चौथा हिस्सा लगा लेना है और ऊपर से यहाँ से 2 इंची डाउन कर देना है और बैक को दोस्तों हमें इसकी बरोबर में रख लेनी है। और इसके बाद में आपको क्या करना होगा कि मैं बता देता हूँ क्या करना होगा। कई लोग क्या करते हैं कि उसको तीरा कटिंग करने में गलती होती है, तो कई लोगों की शर्ट है वो आगे से चढ़ जाती है और पीछे से लटक जाती है। इसका कारण ये होता है कि दोस्तों आप हैं वो तीरा कटिंग करने में दिक्कत आती है, आपको तीरा सही तरीके से कटिंग नहीं करते हैं, या तो आप इसको 1.5 इंची डाउन कर देते हो या बैक को कम कर देते हो, ज़्यादा कर देते हो। तो आपको करना क्या होगा कि शर्ट हो हैवी साइज की हो तो 36 सीने से ज़्यादा हो तो उसका यहाँ पर चौथा हिस्सा लगा लेना और ऊपर से यहाँ से 1.5 इंच यानी कि 2 इंची डाउन कर देना और बैक को बरोबर में रख लेना। और इसके बाद में हमें क्या करना होगा कि दोस्तों ये कपड़ा है ये डबल मैंने बिछा रखा है, तो इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हमें 7 इंची पर निशान लगा लेना होगा इस तरीके से। और जितना तीरा होता है यानी कि जितना तीरा होता है उसका आधा करके और उसमें प्लस सिलाई का मार्जिन रख लेना है। तो दोस्तों इसका तीरा है वो 18 इंची है, तो 18 में हम आधा करेंगे तो 9 और 9 का हम सिलाई मार्जिन ले लेते हैं 9.5 इस तरीके से, और एक 9.5 पर निशान लगा लेंगे यहाँ पर इस तरीके से। और इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर हमें 7 इंची का निशान लगा लेना होगा इस तरीके से, इस तरीके से 7 इंची का निशान लगा लेना होगा। और यहाँ पर लगाना होगा 2 इंची। दोस्तों कई लोग 1.75 1.5 इंची ऐसे करते हैं तो उसका आर्म होल होता है जो हम आस्तीन की जुड़ाई करते हैं तो वो कम बत्ती हो जाता है। तो हमें तीरे में ही हम कटिंग करने में गलती करते हैं, इसलिए हमारी जो आस्तीन है वो बढ़ जाती है, कभी कम पड़ जाती है, पैंट आगे से चढ़ जाती है, पीछे से लटक जाती है। और जितना यहाँ पर लगाना होगा, जितना हम हमारा यानी कि कॉलर है तो उसका हम 1/6 करेंगे तो इसकी कॉलर है वो 15 इंची है, तो यहाँ पर हमें 2.5 इंची लगा लेना होगा इस तरीके से। और यहाँ पर भी हम 7 इंची पर निशान लगा लेते हैं इस तरीके से। और इसके बाद में इसको डाउन करना होता है दोस्तों, तो डाउन हम इसको 1.5 इंची करेंगे इस तरीके से, 1.5 इंची डाउन करेंगे। यदि हम इससे ज़्यादा कर देंगे तो हमारी कॉलर है वो पीछे की साइड में भागेगी। तो इस तरीके से हमें विशेष ध्यान रखना है, ज़्यादा नहीं काटना है। कई लोग क्या करते हैं कि यहाँ पर भी 2 इंची डाउन कर देते हैं, यहाँ पर भी 2 इंची डाउन करके और फिर इसको सीधा करके और यहाँ से कटिंग कर देते हैं। हमारी जो कॉलर है वो पीछे की साइड में भगती है, पीछे की साइड में चली जाती है और आगे से शर्ट चढ़ जाती है। तो यही मेन कारण है दोस्तों। तो आपको कैसा करना है, इसको तो इस तरीके से मिला लेना है इस तरीके से, और यहाँ से हमने 2 इंची डाउन किया है, यहाँ से इस तरीके से मिला लेना है। और दोस्तों आपको क्या करना होगा कि यहाँ पर लगभग 1.5 इंची का निशान लगा लेना होगा इस तरीके से। और 1.5 इंची का निशान लगाने के बाद में जो हमने ये 2.5 इंची का निशान लगाया है ना, वहाँ से इसको इस तरीके से कर देना है। और करने के बाद में जो हमने ये 1.5 इंची का निशान लगाया है ना, वहाँ से इस तरीके से सीधा कर लेना। आप चाहे तो यहाँ पर 1.5 इंची का इस तरीके से निशान लगा सकते हो, इस तरीके से 1.5 इंची का निशान लगा के और यहाँ से सीधा करके इस तरीके से, और यहाँ पर हमें गोलाई देनी होगी। तो दोस्तों आप गोलाई बिल्कुल कम देना इस तरीके से, इस तरीके से गोलाई दे देना। और दोस्तों आपको थोड़ा बहुत हल्का वो यहाँ पर शेप भी देना होगा, तो यहाँ पर आप इस तरीके से हल्का सा शेप दे देना। इससे क्या होगा कि हमारी जो तीरा है वो परफेक्ट तरीके से बैठेगा दोस्तों। तो दोस्तों इसको कटिंग कर लेनी है। और दोस्तों चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लेना, ताकि जो भी आगे आने वाली वीडियो दोस्तों आपके पास पहुंच सके। दोस्तों इस चैनल पर मैं सिलाई संबंधित जानकारियां देता रहता हूं। तो दोस्तों इस तरीके से कटिंग कर लेनी है और आशा करता हूँ कि आपको ये समझ में आ गया होगा। आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे और नई जानकारी के साथ। Thank you.